ठीक है हेलो बेटा लोफ लिमिटिंग फ्रिक्शन्स आज हम लोग पढ़ रहे हैं अब तक हम लोगों यह देखा है कि तीन प्रकार के फ्रिक्शन्स के बारे हम लोगों ने स्टेडि किया था पहला था जब हम लोग एक ऑब्जेक्ट के उपर एक फोर्स अप्लाई करते हैं और फोर्स अप्लाई करने कान अब्जेक्ट जो मूव नहीं करता है इट वोजे सिच्वेशन कि हमार पास एक ऑब्जेक्ट है इस ऑब्जेक्ट के उपर मैं फोर्स अप्लाई करता हूं तो फोर्स अप्लाई करने कान अब्जेक्ट जो मूव नहीं करता है क्योंकि जितना मैं force apply कर रहा हूं उसके opposite directions में मतलब कि इस directions में एक friction force जो है वो काम कर रहा है और इसका जो net force वो मेरे पास में 0 बन जाता है तो when the force is applied and the object will not move then such kind of the friction is known as the static friction दूसरा था माल लीजिए हम लोग ने इसके पर 5 newton का force लगा है 5 newton का force लगाने कारण यह object move नहीं कर रहा है लेकिन जैसे मैं 5.1 newton का force लगाता हूं object जो move करना शुरू कर देता है तो 5 newton इस object को static में रखने की वो maximum limit है जहां तक यह object जो है static में static condition में रह सकता है that was known as the limiting frictions the maximum value of the static frictions after that on applying and some external force या फिए कह सकता हूं increasing some external force value object will start to move तो the situation when object just start to moving उस से पहले वाले जो situation होती है जैसे 5.1 पर start हो जाएगा move होना लेकिन जो 5 वाले situation है that is called the limiting friction the maximum value of the frictions when या at a situation जब object जो आपका rest के अंदर रहता है ठीक है तीसरा है इतने हम लोग 5.5 newton से ज्यादा force लगाएंगे तो object will start to make motion and such kind of the friction is known as the kinetic friction kinetic friction में हम लोगों ने दो चीज़े देखी थी एक था हमारे पास में sliding friction और दूसरा था हमारे पास में rolling friction तो हमें जो है आज कुछ low पढ़ने है और लोग हमको पढ़ने है low of limiting friction मतलब limiting friction वो limit friction की जिसके ओपर object जो है maximum rest में रह सकता है उससे just slightly force increase करेंगे तो object will start to motion ठीक है ओके तो कुछ low हमारे पास में है चार लोग है तो one by one हम लोग इन लोग को समझते हैं सबसे पहला जो हमारा कहता हूँ यह कहता है the magnitude of the force of limiting friction between the two body surfaces in contact is directly proportional to the normal x देखिए यह कह रहा है कि जो friction की value है limiting friction की value वो इस बात की ओपर depend नहीं करती कि आपके पास में जो यहां पे जो object रखा गया है उस object की value जो है वो कितनी है या उस object का shape और size कैसा है वो इस बात की ओपर depend करता है कि यहां पे जो object रखा गया है surface के उपर उस object के दोरा बनाया गया जो normal reaction है उसकी value कितनी है फिर से हमारे पास में एक object है जिसका mass है m और यह object जो है एक surface की उपर रखा हुआ है ठीक है यहां पे इस m object, m mass की object के उपर एक downward direction में force काम कर रहा है that is called mg ठीक है तो हम लोग यह जानते हैं कि यदि यह हमारे पास में action होगा तो जितना हमारे पास में action होता है उसके just opposite direction में reaction होगा तो इस mg को balance करने के लिए हमारे पास में एक opposite reaction है that is equal to r तो यदि r और mg बराबर है तो मैं लिख सकता हूँ r is equal to mg क्योंकि दोनों के वहले क्या आजाती है हमारे पास बैलेंस तो यदि r और is equal to mg आगा that means object जो है वो अपनी situation में balance condition में अब यह मेरे पास में एक surface है इस तरीके का this will be known as surface इस surface की उपर यह जो object है यह ऐसा slide कर सकता है ठीक है यह मेरे पास में पूली है मैं मानके चलता हूँ कि जो पूली हो frictionless है उसमें किसी प्रकार का friction से नहीं है और easy to rotate है मतलग कि जितना आप इसको घुमाना चाहते हो इतना आप इसको घुमा सकते हो इस object को मैंने एक string जो है उससे बांदा हुआ है और string जो है उसके उपर एक force लगेगा that is equal to external force ठीक है इस string के उपर जो external force है वो कौन लगाएगा तो यहाँ पर हम लोगोंने एक pen रखा हुआ है यह जो pen है जिसके अंदर हम लोग कुछ weight रख सकते हैं तो हम लोग यह देखते हैं कि यह इस pen के अंदर मान लीजे मैंने 1 kg का weight रखा ठीक है तो उसके कारण यह जो object है यह move नहीं करता है rest condition में जैसे मैं इसके अंदर 2 kg का weight रखता हूँ अभी भी object जो है move नहीं कर करता है यह object move नहीं करता है तो हम लोग यह जानते हैं कि यह जो applied force यह इस directions में लग रहा है किसकी वज़ेस लग रहा applied force तो इस pen के अंदर रखे गए weight के कान तो कहिना कहीं यह weight बढ़ता जाएगा तो इस object को आगे move होना चाहिए ठीक है यह जैसे बढ़ता जाएगा तो इस directions में लेकिन हम लोग यह देखते हैं कि object अभी move नहीं कर रहा क्योंकि object को रोकने के लिए उसके opposite directions में force काम कर रहा होगा that is called friction is force ठीक है तो यदि यहाँ पे 1 kg force लगा रखा मैंने तो यहाँ पे जो friction जो force है तो उस friction force की value कितनी हो जाएगी तो इस के दौरा लगा जो force है उस बी move नहीं कर रहा तो यहाँ पे जो friction की value है वो automatically adjust हो जाएगी किसके बराबर इस 2 kg के बराबर जब मैंने यहाँ पे 5 kg किया अब मैं यह देखता हूं कि object अभी भी move नहीं कर रहा मतलब इस friction की value automatically adjust हो गई किसके बराबर इस 5 kg के बराबर तो हम लोग यह कह सकते हैं कि friction की value ज इतना weight हम लोग इसमें रखता जाएंगे उतना friction की value बढ़ती जाएगी कब तक जब तक यह object move नहीं कर रहा है जैसे ही object move करना शुरू कर रहे तो हम बोलेंगे इस friction की value इतनी थी खेर यहाँ पे हम लोगों ने 5 kg का weight रखा friction की value कितनी हो जाएगी 5 kg की equal हो जाएगी जैसे इमा 5.1 kg का weight करता हूँ for example यह object start करना शुरू कर देता है ठीक है इस object के अंदर motion जो start हो जाता है that means से यह कह सकते हैं कि इस object का जो limiting friction था वो था इस इसके 5 kg के बराबर ठीक है दूसरा अब हम लोग क्या देखते हैं अभी मेरे पास में सिरफ एक a object था जो की उस surface के उपर रखा हुआ था अभी मैं क्या करता हूँ एक ही बजाए a और b दो object जो है वो रख देता हूँ पहले तक एक था एक object था अभी मैंने क्या किया a और b दो object जो है वो उपर नीचे रख दिये तो सेम चीज़ वहीं पर है दोनों object जो है a और b एक surface की उपर रखे हुए downward directions में reaction काम कर रहा है mg उसके opposite directions मे इसके downward directions के force के opposite directions में reaction काम करें that is equal to arc और r is equal to mg है तो object जो है वो stable condition में ओके लो हम लोग क्या करते हैं इस जो पैन है इस पैन के अंधर कुछ weight रखते हैं माल लिजी हमने इसके अंदर रखा 1 kg हम लोग यह देखते हैं 1 kg के according automatically friction ने अपना जो force कर लिया और यह object जो है वो static रहा हम लोगों ने रखा अभी भी object जो स्टेटिक है क्योंकि friction ने अटमेटिक लिया इसके बराबर अब हम लोग यहां पर जैसे यह 5.1 पर मूँ हो गया है तो तो हम लोग यह देखते हैं इसमें 5.1 किया not moving 5.2 किया not moving 6 किया not moving 789 10 तक किया not moving तो जैसे हम लोगों ने 10.1 किया है it start to moving ठीक है तो इस object कि लिए जो limiting frictions की value बन जाएगी that is equal to 10 इस condition में limiting frictions की value थे that is equal to 5 ठीक है तो हमने क्या कहा कि जितना हमारे पास में normal reaction बढ़ता जाएगा यहां पे normal reaction कितना है इस mg के बराबर यहां पे normal reaction किसके बराबर हो जाएगा इस mg के बराबर तो यह mg क्या है ज्यादा है और य मजी कम हैं तो यहां पे कितना था 5.1 और यहां पे कितना हो जाएगा 10.14 लगाने में पे paradox की रिच्टू भूर सायगी 10 limiting क्यों वह कंगव संद वैफ कि बाड़ता जाएगा अतीन हुट नहीं हमारे पास में अर बड़ता जाएगा उतना ही हमारे मैं तो यहां पर कन्कordon लिखा हुआ है नम लोग कर देखिते हैं के लिए फ्रिक्ट्ट्स कि वाल्यव कelsky र्यां के इसके लिए अम लोग का इस के लिए तो यह तो हम लोग समझी चुके हैं कि यह हमारे पास में जो applied force था उसकी direction हमारे पास में यह वाली है मतलब इधर से इधर है और जो friction force है उसकी direction जो है applied force की opposite direction है क्योंकि यदि friction force की value और applied force की value दोनों की दोनों एक direction में हो जाएगी तो object जल्दी move करना शुरू करें क्योंकि ओब ribbon को यह पॉज करेगा ही नहीं क्योंकि friction force उसको ध्का मारने को सिज करेगा और applied force है वह भी सको खिचने को सिज करेगा तो ऑब्जेक्ट जो जितने force में move करना चाहिए था उससे आधे force में move करना शुरू कर देता है लेकिन हम लोग यह देखते हैं कि applied force जिस directions में लगता है उसके opposite direction friction force लगता है तो second law यही है कि हमारे पास में जो applied force है वो friction force के opposite directions में apply होता है ठीक है जैसा ओल्ड यह कहती थी एरिया फॉंटेक्ट बढ़ा दोगे तो friction की वैल्यू बढ़ जाएगी जबकि ऐसा नहीं था new theory में हम लोग देखा था modern theory में तो वह जो लोग हमारे पास में third वह कहता है कि limiting friction की value independent of area of contact होती है कैसे देखिए हमारे पास situation है हम लोगोंने दो object रखे ह है यहां से एक हम लोगों इस पैन के अंदर जितना मास रखते जाएंगे उसके अकोर्डिंग फ्रिक्शन की value बढ़ती जाएगे हम लोगोंने फ्रिक्शन की value calculate कर ले स्पोर्ज हम लोगों इसके अंदर 10 kg weight रखा जिसके वजह से object का limiting friction तूट गया मतलब 10.1 जैसे ही मतलब surface के साथ में इतना area में touch था अभी हम लोगोंने A और B को जो है इस तरीके से connect कर दिया यह A आ गया यह B आ गया तो हम लोग यह देखते हैं कि अभी जो area है वो बढ़ गया तो area बढ़ने सी जो friction के value बढ़ जानी सी है लेकिन practically हम लोग यह देखते हैं जब इसमें हम ल चाए आप ऐसा रखो जो हमारा normal reaction R जितना है उतना ही रहेगा तो हमारे force of friction की value भी बढ़ रहेगी क्योंकि देखिए यहाँ पर normal reaction इन दोनों का और यहाँ पर normal reaction इन दोनों का यह बनाएगा नीचे mg उपर बनाएगा R नीचे बनाएगा mg और उपर बनाएगा R तो दोनों क का normal reaction और जिन दोनों का एडिशन का normal reaction दोनों क्या मिलेंगे हम लोगों को बराबरे मिल जाते हैं इसलिए area बढ़ाने से गटाने से limiting friction से उसकी value गटती या बढ़ती नहीं है this is our third log छीक है fourth log की हम लोग बात करते हैं fourth log बहुत easy सा यह कहता है कि limiting friction की value जो है वो इस बात के उपर depend करती है कि दो surfaces के बीच में जो दो object के बीच में जो surface है contact of surface है वो कैसा है तो यदि rough surface होगा तो हमारे पास में limiting friction की value बढ़ जाएगी और यदि दो तो सर्फेस ही जो होगा हमारे पास में पॉलिष्ट होगा है स्मूज सर्फेस होगा तो लिमिटिंग फ्रेक्शन की वल्यू घट जाएगे जैसे कि किसी चीज को टाइल्स की ओपर खिचना आसान है जबकि उन्हें चीजों को आप रोडी वगरा या कंकर वगरा के अंदर से में इकोषम करोगी तो वह तधाफ है ठिक है तो कंकर जो हुँ आज मिटिंग फ्रेक्शन की वल्यू कम होती की कंकर में या हमारा फैusion हैं घृत है नेक्स Пом刚 पहले लो जो है हमारा यह कहता है कि जतना हमारा ॥ जतना हमारा की वेल्य होगी मतलब जितना हमारा नॉर्मल जीक्ष्ण होगा उतना यह में ज्याधा porsques लगाना पड़ेगा जैसे यहां पर मेरे पास में A और B दो अब्जेक्ट के कारण इनका जो लिमिटिंग फ्रिक्शन से 10 kg है उसी प्रकार यादि मैं A, B, C कर दू तो लिमिटिंग फ्रिक्शन इनका 15 हो जाएगा A, B, C, D कर दू तो लिमिटिंग फ्रिक्शन का 20 हो जाएगा पास में फ्रिक्शन से इस डिपेंद सवन नॉर्मल रिक्शन इस वर्फिस्ट इनका डिए कका दू दा competitive फ्रिक्शन इस वह से शिंबोल आटना है तो लोगोने यहां पर लगा दिया और मुव जो यहां पर है coefficient of limiting frictions coefficient of limiting frictions और इस mu की जो हम लोग value निकालने जिया जाएगा f upon r तो यह जो coefficient of friction से इसको जो हम लोग define करना चाहेंगे यह जाएगा it is the ratio of the force of limiting frictions this is called the force of limiting frictions and the normal reaction between them तो mu is equal to f upon r ठीक है अच्छा यह जो coefficient of limiting frictions है यह यह decide करता है कि दो surfaces के बीच में मतलब कि normal reaction के बीच में और applied force के बीच में दोनों के बीच में frictions के value कितनी होगी तो आप लोगोंने सुना होगा अकसे जब कोई tiles वगरा काम करता है जो marvels वगरा डालने का काम करता है कोई marvels वगरा बेचते हैं तो उनके आप गए होगे तो उन्होंने बोलागा कि यह पत्थर लीजिए इसका coefficient of friction बहुत कम है मतलब कि उस पत्थर का जो चिकनावट है वो बहुत ही ज़्यादा है तो लोग यह कह सकते हैं कि जिस object का coefficient of friction कम होगा वो पत्थर या object उतनाई चिकना होगा एक चीज़ याद रखिए किसी भी object का coefficient of friction 0 नहीं हो सकता इट हैज सम वैल्यूज अद आईदर 0.1 ही क्यों ना हो ठीक है तो जनरली coefficient of limiting frictions indicate the smoothness of the surfaces तो इससी जो coefficient of friction से इसकी value किसकी ओपर depend करेगी तो पहली depend करेगी nature of surface in contact किस परकार के surface है दूसरा कौन से कैसा material है उस coefficient of friction के लिए surface का और तीसरा temperature का भी उसकी ओपर effect पढ़ता है ठीक है क्योंकि हम लोग जानते कि temperature increase होने से जो smoothness है किसी भी surface की वो decrease होती है ओके next thing देखी बटा अब तक जो हम लोग यह डिसकस कर रहे था कि जो coefficient of friction था that is equal to mu that is equal to mu और वो mu हमारे पास में limiting friction के लिए था क्योंकि आप लोगों नियाज से calculate किया है कि mu is equal to f upon r और mu जो है यहां पे है coefficient of limiting friction तो limiting friction मतलब object जो है वो rest condition में रहेगा लेकिन हम लोग यह जानते कि जो friction के तीन पार्ट हम लोगों ने पड़े थे उसमें से एक portion था kinetic friction का तो जब इसी object में moment होगा motion होगा तो जो coefficient of limiting friction mu है वो coefficient of limiting friction convert हो चुका होगा किसमे mu and k में यहां पे mu के जो है वो बन जाएगा coefficient of kinetic friction coefficient of kinetic friction उसी परकार से जो हमार पास equation आये थे mu is equal to f upon r limiting friction के लिए तो यह kinetic friction के बन लिए बन जाएगी coefficient of kinetic friction which will be equal to the f upon k मतलब की force applied on a object and makes a kinetic friction divided by normal reactions ठीक है हम लोगों ने एक graph पड़ा था पिछली क्लास में उस graph में यह दिखाया था कि limiting friction की जो value हो maximum होती as comparison to kis के kinetic friction की reason क्या था reason यह था कि जो interlocking होती है limiting friction में वो maximum होती है ठीक है वो almost जो congested रहते दूसरे के अंदर लेकिन जब motion होता है तो उन दो object के बीच में जो interlocking होती है उस interlocking में time कम लग पाता है इसलिए kinetic friction वो अमारे पास में कम होता है किसके comparison में तो limiting friction के comparison में ठीक है तो what we can say that the kinetic friction values always greater than the limiting sorry always kinetic friction kinetic friction values is always less than the limiting friction या इसी को हम लोग दूसरे words में कह सकते हैं कि limiting friction values always greater than the kinetic friction कि दो छोटे छोटे concept और हैं आप उनको समझ ये थोड़ा सा ये important है एक दो दो नंबर में अक्सर पेपर में पूछे जाते हैं तो पहला देखिए एंगल ओफ फ्रिक्संस पहले इसकी situation समझते हैं उससे आपको इसकी definition उसमझ में आएगी situation ये है हमारे पास में एक object है ये वाला ये object जो है एक surface के उपर रखा हुआ है क्योंकि इस object के पास में एक mass है और इसके उपर एक gravitational force काम करेगा तो इसके downward directions में एक force लगेगा that is equal to mg इस mg को balance करने के लिए हमारे पास में इसके upward directions में एक normal reaction बन जाएगा that is equal to r ठीक है अब हम लोग ये जानते है कि f is directly proportional to r होता है मतलब जितना r की value बढ़ती जाएगी उतना ही हमारे दोरा लगाया गया जो applied force उसकी value भी बढ़ती जाएगी ठीक है हम लोगों ने क्या किया एक force applied किया that is equal to p उस force applied करने का इसके opposite directions में friction की value जो है वो increase हो जाएग फिर से हम लोग और force की value increase करेंगे तो friction की value और भी increase हो जाएग क्योंकि हम लोगों ने यह पढ़ाया कि static friction जो है वो auto adjustable है ठीक है ठीक है ओके तो हमने माना कि एक force apply करने कारण इस object ने जो friction की value है वो बना ली यहां तक मतलब this is the range of the friction value ठीक है अब यह जो था यह हमारे पास में नॉर्मल reaction आ रहे है यह हमारे पास में friction की range है ठीक है इन दोनों का मुझे एक result 10 ड्रो करना है तो मैंने क्या किया इसको ऐसा expand किया और इस इसको एसा expand किया और इन दोनों का मैंने एक resultant ड्रो कर लिए तो resultant ड्रो करेंगे तो इसके comparison में इस नॉर्मल reaction आर के साथ में resultant जो एक angle बनाएगा that is equal to theta ठीक है अब देखिए यह जो theta है यह theta मेरे पास में क्यालाता है angle of friction इस theta is known as angle of friction तो इसको मैं angle of friction क्यों बोल रहा हू तो बैटा यहाँ पे देखिए मान लीजिए हभी हमने force applied किया हूँ यहाँ पे 5newton का 5newton के force applied करने का नहीं पर जो friction की value हो वो यहां तक बनी है मान लीजिए यहाँ पर मैं फोर्स की value कर देता हूं 5newton के comparison में 2newton force कर देता हूं तो यह 2newton force applied करने का जो friction होगा वो भी कम करूंगा ऐसा graph ट्रो करूंगा तो यह जो थीटा है यह थीटा क्या हो जाएगा मेरे पास में छोटा हो जाएगा समझ पार हो मान लीजिए मैं 5 Newton की बजाए यहां पर 10 Newton का force लगाता हूं तो मैं यह देखता हूं कि 10 Newton का force लगाने के लिए यह जो मेरे पास में फ्रिक्षन फोर्स यह इंक्रीज हो जाएगा और फ्रिक्षन को मेरे पास यहां पूंच जाएगा तो यहां से जब मैं ऐसा ठीटा ड्रो करूंगा मतलब इन दोनों के लिए दिमर रेजल्टेंट ड्रो करूंगा जब मैंने 10 Newton का force लगा यहां से मैंने इसके लिए और आर के लिए रेजल्टेंट रोग किया तो यह मेरे पास में थीटा जो है वह ऐसा आजाएगा ठीक है यह वाली लाइन पर थीटा आजाएगा तो थीटा की वल्लू क्या हो जाएगी दूट दा फ्रिक्शन वेल्यू तो इस टीटा इन ओने दा एंगल ओग दा फ्रिक्शन ठीक है यह किस-किस के बीच में ड्रोब वा तो नॉर्मल रिक्शन आर एंड फिक्शन से वैल्यू यह हमारी डेफिनिशन से आप लोग पढ़ लेच पढ़ सकते है एक बार इसको अब तो इस दा एंगल वीच इस दा रजल्टेंट ओफ दा फोर्स फिक्शन से एफ एंड दा नॉर्मल रिक्शन से आर ठीक है ओके नेक्स चीज़ ज़िए हम लोग एक ट्राइंगल की बात करें तो यह रह हमेरे पास में ए यह रह ओ और यह रह सी इस ट्राइंगल की हम लोग बात करें तो आता है हमारे पास में एकोल टूप अपोन बेस तो यहां से मह पास में जो पर्रेदिकुलर बन जाएगा देटिजी एकोल टूएशी AC perpendicular और base जो बनेगा that is equal to मार पास में OA perpendicular upon base तो perpendicular जो है उसकी value मार पास में AC और base की value मार पास में OA तो जो perpendicular है वह ये indicate करता है इस line से ये frictions force है और ये indicate करता है कि resultant reactions है तो ये मार पास में resultant reactions तो f upon r is equal to आजागा μू तो अगले लेक्चर में हम लोग जो है एंगल ओफ रिपोज वगरा पढ़ेंगे कुछ और लोग हमारे पास में है तो तब तक बेटा जो है आप लोग इनको देख सकते हो और समझ सकते हो कोई दिखके तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो थैंक यू वरी मुच बेटा थैंक यू